लेते हैं कोशन नबर 17 के रहा विच फिजिकल कॉंटिटी शुट दा स्पीड ओफ और रनिंग बुल भी मल्टिप्लाइड सो एस टू अप्टेन इट्स मोमेंटम मान लीजिए कोई बुल है इस तरीके से ओके यह बुल है और यह बुल बहुत अच्छा बना नहीं है ठीक है सो यह कोई बुल है और यह मानलो लेफ्ट से राइट डिरेक्शन में स्ट्रेट लाइन में ऐसे जा रहा है ठीक तो देखिए बच्चों यहां मोशन इन स्ट्रेट लाइन पढ़ा था हमने चैप्टर नंबर वन में तो मैंने आप स्टी है उसको यह आप स्पीड बोल सकते हो यह मैंने आपको लास्ट चैप्टर में बताया था ठीक तो इसलिए कोश्चन में उन्होंने हमसे क्या बोला है कि विच फिजिकल कॉंटिटी शुड बी शुड दा स्पीड ऑफ रनिंग बुल तो मालनों इसकी स्पीड कितनी है मिल जाए ओके तो अब आपको पता है कि मोमेंटम कैसे मिलता है मोमेंटम क्या होता है पी का मतलब क्या होता है मोमेंटम होता है मोमेंटम होता है तो मोमेंटम हमको कैसे मिलता है मास इंटू वेलासिटी यह हमने पढ़ा हुआ है और मोशन स्ट्रेट लाइन में हो रहा है त speed लिphones सकते हों क Juden तो बस speed को आपने कौन से физical quantity से multiplying किया कि आपको momentum मिल गया तो जबब है speed को हमने mass से multiply किया तो हमको momentum मिल घाए ठीक तो answer हम